Hi everyone, welcome back to Infinity Lectures. So आज के इस वीडियो में जिस स्कॉलरशिप प्रोग्राम के बारे में बात करने वाले हैं वो S T F C India that is Shriram transport finance company की तरफ से commercial vehicle drivers, owner cum drivers के बच्चों के लिए ये स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाएगी। तो अगर आपने टेंथ या ट्वेल्थ पास कर लिया है और अभी ग्रेजुएशन या फिर डिप्लोमा कोई कोर्स कर रहे हैं, परस्यू कर रहे हैं, then यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ऐसे ही स्कॉलरशिप रिलेटेड या करियर रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए। आइए स्टार्ट करते हैं। बडी फॉर स्टडी ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप गवर्नमेंट एंड प्राइवेट स्कॉलरशिप के बारे में जान सकते हैं। तो यहाँ पे आपको up to thirty five thousand per year scholarship मिलने वाला है। अगर आप एलिजिबल है तो कैसे अप्लाई करना है वो मैं आपको आगे यहाँ पे बता दूँगी, तो कहीं और आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। आइए देखते हैं, जैसे कि मैंने आपसे कहा diploma and under graduate students के लिए है, तो दोनों के लिए अलग अलग फॉर्म है। पहले हम बात करते हैं डिप्लोमा कोर्स के लिए। अगर आप टेंथ पास कर चुके हैं तो क्या क्या कंडीशंस होनी चाहिए। यहाँ पे आप ऑफलाइन एंड ऑनलाइन दोनों ही मोड में फॉर्म फिल कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूँगी ऑनलाइन एंड ऑफलाइन का। ऑफलाइन के लिए आपको uh, जो भी फॉर्मेट है उसे आपको प्रिंट आउट करना होगा और ऑफलाइन मोड में आपको फॉर्म फिल करना होगा, ठीक है। तो लास्ट डेट थर्टी नवंबर है। और चलिए देखते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन में और क्या क्या चीज़ें दी गई है। सबसे पहले हम डिप्लोमा कोर्स के लिए बात करने वाले हैं। तो जिन लोगों ने भी टेंथ पास कर लिया है विद मिनिमम सिक्सटी परसेंटेज एंड अब आईटीआई, पॉलिटेक्निक या डिप्लोमा कोर्स परस्यू कर रहे हैं, वो सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा आप किसी भी ट्रेड में कर सकते हैं, आप एलिजिबल हो। और आपकी एनुअल फैमिली इनकम फोर लाख या फोर लाख से कम होनी चाहिए, फोर लाख पर ईयर, यानी कि पूरे साल की जो इनकम होगी वो फोर लाख या फोर लाख से कम होनी चाहिए। यहाँ पे कमर्शियल व्हीकल ड्राइवर्स या ओनर कम ड्राइवर्स के बच्चे ही अप्लाई कर सकते हैं। सो इसके लिए आपको ड्राइविंग लाइसेंस भी देना होगा आपके पेरेंट्स की, वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होगा। तो इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम में आपको फिफ्टीन थाउजेंड तक स्कॉलरशिप दी जाएगी। एक साल के लिए ही स्कॉलरशिप आपको मिलेगा क्योंकि ये डिप्लोमा कोर्स है, जनरली एक या दो साल का ही होता है। डॉक्यूमेंट्स में आप यहाँ पे देख सकते हैं पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ आपके पास होना चाहिए, photo ID proof, Aadhaar card, age proof के लिए आप बर्थ सर्टिफिकेट, पासपोर्ट या फिर क्लास टेंथ का जो स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट है वो भी आप दे सकते हैं। क्लास टेंथ की मार्कशीट भी देनी होगी क्योंकि ये डिप्लोमा कोर्स के लिए स्कॉलरशिप है। इसके अलावा कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस भी देना होगा आपके पेरेंट्स या गार्जियन का, उसका फ़ोटो कॉपी देना होगा। और फैमिली इनकम प्रूफ भी यहाँ पे आपको सबमिट करना होगा। प्रूफ ऑफ एडमिशन, जिस भी डिप्लोमा, आईटीआई या पॉलिटेक्निक कोर्स में आप एडमिशन ले चुके हैं उसके लिए प्रूफ देना होगा कि आपका एडमिशन हो चुका है। तो उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉलेज या स्कूल आईडी कार्ड दे सकते हैं, अकेडमिक फ़ी रिसिप्ट दे सकते हैं। और ये अकेडमिक 21-22 सेशन के लिए ही है, यानी कि अगर आपने लेटेस्ट में ही एडमिशन लिया है then आप एलिजिबल हो। सो अप्लाई कैसे करना है पूरा प्रोसेस यहाँ पे लिखा है, अदरवाइज़ यहाँ पे अप्लाई now पे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसके लिए आपको रजिस्टर बटन पे क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन हो जाता है। उसके बाद आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होगा और जितने भी डिटेल्स मांगी जा रही है सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आप सबमिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए। तो यहाँ टेंथ एंड ट्वेल्थ में आपके कम से कम सिक्सटी परसेंटेज होनी चाहिए और अभी आप थ्री इयर्स या फिर फोर इयर्स का अंडर ग्रेजुएशन कोर्स परस्यू कर रहे हैं, इंजीनियरिंग प्रोग्राम हो सकता है या कोई भी जनरल डिग्री कोर्स हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा आपकी एनुअल फैमिली इनकम फोर लाख से कम या फोर लाख होनी चाहिए। एंड यहाँ पे भी कमर्शियल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर्स या फिर ओनर कम ड्राइवर्स के बच्चे ही अप्लाई कर पाएंगे। कितना स्कॉलरशिप मिलता है अंडर ग्रेजुएशन में? तो थर्टी या थर्टी फाइव थाउजेंड पर ईयर आपको मैक्सिमम फोर इयर्स के लिए स्कॉलरशिप दी जाएगी। और इसके बाद डॉक्यूमेंट्स की बात करें तो अगेन सेम डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे भी रिक्वायर्ड रहेगा। तो अप्लाई करने के लिए सेम प्रोसेस है, आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म फिल करना है। दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इसके अलावा ऑफलाइन फॉर्म अगर आप फिल करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। और कोई डाउट है इस S T F C India meritorious scholarship 21-22 से रिलेटेड आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। एंड प्लेलिस्ट प्रोवाइड कर दूंगी स्कॉलरशिप का, जो भी लेटेस्ट में स्कॉलरशिप्स चल रही है उन सभी के लिए आप एक बार देख सकते हैं। जिस भी स्कॉलरशिप के लिए आप एलिजिबल हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर चुके हैं और वो स्कॉलरशिप आपको अभी मिल रहा है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, ठीक है। तो ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि गवर्नमेंट वाले या गवर्नमेंट स्कॉलरशिप वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अदर आपने कोई भी स्कॉलरशिप फॉर्म फिल किया है यहाँ पे आप एलिजिबल हैं। सो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much and take care.